प्यारे दोस्तों, वीडियो के शुरुआत में मैं आपको जानकारी दे देना चाहता हूँ, आज की डेट में यानी कि 16 दिसंबर 2023 की डेट में बिहार स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से कई सारे बड़े अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं। कई सारे कर्मचारी हैं जो कि जनता दरबार जा रहे हैं, वो कौन से लोग हैं और क्यों जाने वाले हैं तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार से मिलने, वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा। साथ ही में दोस्तों, नई भर्ती को लेकर के भी आज के डेट में सूचना आ चुका है, काउंसलिंग को लेकर के भी एक बड़ी अपडेट है और साथ ही में बिहार एएनएम को लेकर के भी कुछ यहाँ पर मैं अपडेट्स बताने वाला हूं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। साथ में जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल सेट कर लीजिएगा। अब चलिए दोस्तों, जानकारी के ऊपर चलते हैं और डिटेल्स में सारी जानकारी पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले अपडेट दे देना चाहता हूं जनता दरबार को लेकर के, तो मैं आपको अपडेट देना चाहता हूं और ये सिर्फ काउंसलर का ही नहीं है, बहुत सारे कर्मचारियों के साथ भी यही स्थिति है। तो देखिए, काउंसलर के कई सारे लोग यहां पर 19 तारीख को, जी हां दोस्तों ध्यान दीजिएगा, 19 दिसंबर को जाने वाले हैं जनता दरबार। अब इसका क्या कारण है, तो इसका कारण ये है कि बहुत सारे ऐसे पद यहां पर रिक्त हो चुके हैं। मतलब कि देखिए, आपको पता होगा पांच पदों पर Vacancy थी, अब उनमें से कई सारे लोग ज्वाइन नहीं करते, अब किसी कारणवश से कोई नौकरी भी छोड़ देते हैं तो उसके वजह पर वह सीट खाली रह जाता है। उसी प्रकार से अगर आप अभी आकलन कीजिएगा दोस्तों, तो आपको देखने को मिलेगा कि करीबन यहां पर 100 से अधिक सीट अभी भी खाली हैं, जो कि स्वास्थ्य विभाग को सोचने का जरूर सोचना चाहिए और इसके लिए एक नया लिस्ट जरूर जरूर यहां पर जारी करना चाहिए। जिन लोगों ने भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया हुआ होगा उन लोगों को यहां पर फायदा देखने को मिलेगा। और इसी के लिए 19 तारीख को सभी लोग यहां पर काउंसलर के लोग जनता दरबार जाने वाले हैं। अगर आपने आ, आप, अगर आप भी काउंसलर हो तो आप लोग भी साथ होकर के जाइएगा दोस्तों। बाकी लगातार मुख्य सचिव हो चाहे वो अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य विभाग के हो, सभी को यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर पत्र लिख करके यहाँ पर ये जानकारी दिया है, पर अभी तक कोई अपडेट निकल कर नहीं आया है दोस्तों। अब साथियों दूसरा अपडेट भी ध्यान से समझिएगा, क्योंकि इसमें भर्ती को रिगार्डिंग में एक बड़ा अपडेट दिया गया है, साथ ही में एएनएम को लेकर के भी कुछ अपडेट्स है, तो ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले ये कोई पुराना अपडेट नहीं है, आज का ही डेट में ये अखबार में जारी किया गया है। हेडलाइन पढ़ सकते हो, सब कुछ है लेकिन डॉक्टर ही नहीं है। एक बड़ा स्थिति है, एक बड़ा स्वास्थ्य विभाग के लिए चैलेंज होगा, क्योंकि अस्पताल, आप किसी भी अस्पताल में चले जाइए, चाहे वो प्राथमिक हो चाहे वो यहाँ पर सदर अस्पताल हो, वहां पर आपको कर्मचारियों की भारी कमी देखने को मिलेगा। ड्रेसर का बात मत कीजिए, ड्रेसर तो कहीं पर भी कार्यरत ही नहीं है, ऐसा स्थिति है। एएनएम कहीं कहीं पर कार्यरत हैं तो उन्हीं पर यहाँ पर सभी कार्य को सौंपा जा रहा है, जिससे कि एएनएम को भी बहुत सारी तकलीफें सामना करना पड़ता है। मात्र ग्यारह हजार रुपए में कैसे कैसे वो काम करते हैं वो आप लोग को भी पता है। तो उन्हीं के बस ये आप कह सकते हो उन्हीं के हाथों से सभी काम चल रहा है और जो स्वास्थ्य विभाग का ढांचा है वो उन्हीं के ऊपर यहाँ पर बरकरार है। अब वही अपडेट दिया गया है, यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हो कि डॉक्टर एकदम ना के बराबर है। चाहे आप यहाँ पर प्राथमिक उपचार केंद्र चले जाइए, जहां पर भी जाइएगा तो वहां पर डॉक्टर नहीं मिलेंगे।
यहाँ पर फिर नीचे अपडेट दिया गया है एएनएम के लिए भी, जो एएनएम के लिए अपडेट्स है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। अगर आप पढ़ना चाहते हो तो वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ से कुछ अपडेट्स बताए गए हैं, जैसे कि आयुष चिकित्सक या आ, फुल टाइम जो भी part time full time doctors होते हैं उनकी नियुक्ति का प्रबंध है। आ, वही बताया गया है कि कहीं पर एएनएम दे रही है मरीजों को दवाई क्योंकि फार्मासिस्ट की कमी है। अगर फार्मासिस्ट की कमी है तो एएनएम दवाई दे रही है, अब बाई चांस गलत होता है तो सब तो एएनएम पर बोलेंगे, ये तो गलत है, आप भी समझ सकते हो। बहुत सारे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टर नहीं है, इसके बावजूद यहाँ पर एएनएम बहनें ये सभी काम उठा रही हैं। यहाँ पर एक और अपडेट दिया गया है कि काउंसलिंग सॉरी यहाँ पर बताया गया है कि परिवार की काउंसलिंग माह के पहले बुधवार के नियमित टीकाकरण के अलावा सर्दी, बुखार, खांसी और दर्द जैसे 38 तरह के सामान्य दवाइयां एएनएम देती है। ये एक बहुत ही शर्मनाक बात है कि जो काम एएनएम का नहीं है उसे एएनएम से करवाया जा रहा है। और अभी के समय में एएनएम अच्छी खासी यहाँ पर मान के चलिए अभी 50 परसेंटेज तो एएनएम कार्यरत है, हालांकि इनमें भी कमी ज़रूर है, लेकिन जो भी कार्यरत है उनको आ, एक तरीके से आप बोल सकते हो ओवर वर्क दिया जा रहा है, ओवर टाइम करवाया जा रहा है और मात्र कम से कम सैलरी में दोस्तों। तो ये स्थिति तो खराब है। साथ ही में यहाँ पर मैं बीटीएससी एएनएम दस हज़ार सात सौ के लिए एक अपडेट दे देना चाहता हूँ। आप में से कई सारे लोगों को पता होगा कि एग्जाम का डेट आ चुका है, आपका एग्जाम है वो 5 जनवरी से शुरू होगा, 5 जनवरी 2024 से। तो आपको तैयारी में जुट जाना है। बहुत सारे लोग को लगता है कि सर अब तैयारी नहीं हो सकता है, समय बहुत ही कम है, तो ये सिर्फ आपका मन में एक डाउट है। क्योंकि अगर मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप थोड़ा बहुत भी प्रैक्टिस करते हो तो आप उन सभी लोगों से जो घर में बैठे हुए हैं, जो कि कोई भी तैयारी नहीं कर रहे हैं, उनसे आप आगे निकल जाओगे। और मैं आपको बताना चाहता हूं एक अच्छी बात यह है कि देखिए अभी कंपटीशन का दौर जरूर है, लेकिन कंपटीशन में बहुत सारी ऐसी हैं जो कि यहाँ पर ये भरोसा में है कि हमें पैसे पर हो जाएगा और ऐसे चीज़ों पर हो जाएगा, पर ऐसा बात बिल्कुल नहीं है। पैसे पे नौकरी नहीं मिलने वाली है। बीटीएससी ऐसा संसाधन है जहां पर कि सभी काम योग्यता के आधार पर होता है। थोड़ा सा अगर आप थोड़ा सा यहाँ पर मेहनत करते हो तो मैं आपको बताना चाहता हूं आपका चांस बहुत ज्यादा है कि आपका नौकरी लग सकता है। इसी के लिए मैं लगातार आपको बता रहा हूं, कंप्लीट कोर्स तो दिया जा रहा है। आप में से कई सारे लोगों को लगेगा कि सर इतना समय में कैसे पूरा कंप्लीट होगा, तो बीटीएससी का सिलेबस कोई बड़ा सिलेबस नहीं है, कोई बड़ा सिलेबस वास्ट सिलेबस नहीं है, छोटा सिलेबस है। अगर आप चाहते हो कवर करना तो बहुत ही आसानी से कवर कर सकते हो। जो हमारा यहाँ पर कोर्स है उसमें आपको 4000 प्लस वीवीआई एमसीक्यू दिए जाएंगे, 31 मॉडल सेट यानी कि आपका 3100 क्वेश्चन यहीं हो जाते हैं। अगर इसमें आप मान के चलिए 200-300 भी क्वेश्चन अगर आप याद कर लेते हो तो ये एकदम मान लीजिए कि वहां से प्रश्न आपका 5 से 10 प्रश्न 110% आना है। तो ये बहुत बड़ा इजाफा आप लोग को देखने को मिल जाएगा, क्योंकि देखिए नेगेटिव मार्किंग है, बहुत सारे ऐसे लोग भी आपको देखने को मिलेंगे जिनका नंबर ही माइनस में रहेगा, यानी निगेटिव में आया हुआ रहेगा।
लेकिन अगर आप कुछ ही आंसर को सही बनाओगे और बाकी सब क्वेश्चंस को अगर छोड़ देते हो तो आपका नंबर पॉजिटिव में रहेगा और आपका सिलेक्शन होने का चांस ज्यादा रहता है। ये मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं, बाकी बहुत ही कम लोग इसे समझ पा रहे हैं, आपके लिए मैं इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। बाकी यहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं, जो हमारा ये दो सौ उनचास रुपए का कोर्स है ले लीजिए, इसमें सीट भी आपको इकतीस मिलेंगे, यानी कि चार हजार प्लस वीवीआई एमसीक्यू मिलेंगे, फुल नोट्स दिया जाएगा। साथ ही में दोस्तों ऑनलाइन जो सीबीटी होने वाला है उसके लिए भी प्रिपरेशन कराया जा रहा है। आपको कैसे अपना समय को यहां पर बचा के रखना है, कैसे वहां पर क्या-क्या दिक्कतें आ जाती है, वो सभी कुछ अगर आप सीबीटी एग्जाम देते रहोगे तभी आपको पता चलेगा। इसी के लिए हम लोग की तरफ से एक सीबीटी एग्जाम भी ऑर्गेनाइज किया गया है, मतलब कि आप लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोग खोल दीजिया जाएगा और वहां पर आपको सौ क्वेश्चंस रहेंगे, सौ क्वेश्चंस आप बनाइएगा, जैसे जैसे सीबीटी एग्जाम में होता है सेम टू सेम वैसे ही होगा, सभी कुछ होगा एकदम। आप लोग पेमेंट कीजिए, आप पेमेंट किस नंबर पर करना है तो नीचे यहाँ पर नंबर आपको देखने को मिल रहा है, नंबर नोट कर लीजिएगा। मैं एक बार नंबर आपको रिपीट कर देना चाहता हूँ, seven six three one, number note कर लीजिए, seven six three one three nine eight two six one. और अभी व्हाट्सअप कीजिए और इसी नंबर पर ऑनलाइन किसी माध्यम से पेमेंट कीजिए, तुरंत आपको व्हाट्सअप पर ही सभी कुछ भेज दिया जाएगा। और आपको कोई भी क्वेरी आता है इसके रिगार्डिंग में तो हम लोग आपको एकदम पूरा सॉल्व करेंगे, कैसे आपको एग्जाम देना है, ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम देना है वो भी आप लोग को बताएंगे, जो हमारे तरफ से बनाया गया है। तो एक इंपॉर्टेंट अपडेट था ये। साथ ही में एसएचएसबी यानी कि स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार के भी माध्यम से आवश्यक सूचना जारी किया गया है, जिसके माध्यम से यहां पर कई सारे कैंडिडेट्स का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भाग नहीं लिए थे, जो कि यहां पर आप लोग देख सकते हो। इन पदों के यहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो कि हुए थे पंद्रह और चौदह और पंद्रह दिसंबर 2023 को। अब बाकी जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नहीं गए थे, भाग नहीं ले पाए थे किसी भी कारणवश से, तो उन लोगों के लिए एक नया डेट ऑर्गेनाइज किया गया है और बोला गया है कि आप लोग आइए और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लीजिए। जगह भी दे दिया गया, दिनांक यहाँ पर 18 दिसंबर 2023 को सोमवार को यहाँ पर समय बता दिया गया है। जगह आपका शेखपुरा पटना, जो कि स्वास्थ्य विभाग का ऑफिशियली जो यहाँ पर जगह है वहीं पर अपने सभी मूल्य प्रमाण पत्रों के साथ पहुंचिए, यहाँ पर अपना सभी चीजें कर लीजिए, सभी कुछ यहाँ पर नियम और शर्तें उसी के अनु, अनुसार रहेगी दोस्तों। तो आज के डेट में यही कुछ जानकारी आपको बताना जरूरी था। अगर आपको जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल सेट कर लीजिएगा। मिलते दोस्तों कोई में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, thank you for watching, धन्यवाद।